चलिए प्यारे दोस्तों, आप लोगों का आपके YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए फिर एक नई अपडेट लेके आए हैं। तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना बिल बैक आइकन के साथ। तो दोस्तों, आज बात करते हैं स्पोर्ट Youth Welfare Assam के द्वारा जो है निकली हुई है रुद्र सिंह स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए गुवाहाटी छः में, जो कि सब Divisional Sports Officer जो है चार वैकेंसी है और Physical Instructor की जो है 119 वैकेंसी है और कोच की यहाँ पर चौवन वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों, वीडियो को देखिए, कंप्लीट देखना। देखिए, आप लोग स्पोर्ट्स खेलते हो, स्पोर्ट्स खेलने के बाद आप लोगों को अगर लगता है कि हम भर्ती नहीं कहीं हो पाए हैं और आगे हम स्पोर्ट्स में कैसे करियर बनाएं, तो देखिए कितनी वैकेंसी है। स्पोर्ट ऑफिसर की चार वैकेंसी है और Physical Instructor की जो है 119 वैकेंसी है और कोच की चौवन वैकेंसी है। अगर आप किसी कारणवश अगर आर्मी या और चीज़ों में भर्ती नहीं हो पाए हैं तो आप Physical Education में अपना करियर बना सकते हैं। तो आप वीडियो को देखिए, कंप्लीट देखना, पूरी मैं जानकारी दूंगा कहां कहां पर क्या करना है, किस पे कितनी सीट है, मैन और वुमेन्स दोनों के लिए है और बहुत अच्छी अपडेट है। तो वीडियो को जब आप कंप्लीट देखोगे तभी आपको ये समझ में आएगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट कितनी है। यहाँ पर सब Divisional Sports Officer में कोई रिजर्वेशन नहीं है, टोटल चार पोस्ट है यहाँ पर, सभी लोग भर सकते हैं। और इसके अलावा Physical Instructor की जो है तिरपन पोस्ट है टोटल, जिसमें सोलह वुमेन्स की रिजर्व है, नो टोटल मेंस की है यहाँ पर। इसके अलावा जो हम बात करते हैं यहाँ पर आगे चलते हैं, यहाँ पर दो जो है यहाँ पर रिजर्व फॉर वुमेन्स के लिए है, पाँच है टोटल। तो ये अलग अलग रिजर्वेशन दे रखा है, या आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल 119 वैकेंसी है Physical Instructor में, अलग अलग रिजर्वेशन है। इसके बाद कोच में भी ऐसे ही है, मेंस वुमेन्स दोनों का है और एक्स सर्विस मैन का भी यहाँ पर दो परसेंट जो है रिजर्वेशन दे रखा है। दोस्तों जैसे ये रिजर्वेशन दे रखे हैं इसी तरह से आपको फॉर्म भरना है। और देखिए, जिन बच्चों ने बारहवीं के बाद क्या करते हैं, ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद अगर आप बीपीएड करते हो तो आपको बहुत सारी जॉब के आपके जो है चांसेस खुल जाते हैं। आप अगर आप एक अच्छे खिलाड़ी रहे हो या किसी कारणवश आपका मेडल नहीं आ पाया है तो आप सोचते हो कि सर मेडल तो आया नहीं, अब हम क्या करेंगे, स्पोर्ट के सर्टिफिकेट आप सोचते हो कि बेकार हो गए हैं। ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आपने स्टेट खेल रखा है, नेशनल खेल रखा है, तो मेरा एक सजेशन है कि आप बीपीएड ज़रूर करें और बीपीएड करने से आपको ये इतनी सारी जो जॉब है ये मिल जाती हैं आसानी से। तो ये सभी लोग भर सकते हैं, सेंटर और स्टेट के कहीं के भी हो, ऑल इंडिया भारत में कहीं से हो, वो जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो वीडियो को देखिए, कंप्लीट देखना। जब वीडियो को आप कंप्लीट देखोगे तो पूरा आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमें करना क्या है। क्योंकि कुछ बच्चों के मेरे पास comments आते हैं, सर टाई कमांडो, स्विमिंग, ये इन चीज़ों के आते रहते हैं कि इसमें हम अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते, बारहवीं के बाद हम क्या करें। अगर आप कहोगे तो मैं उसके ऊपर भी जो है एक वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों, अभी जो आ, मैंने आपको बताया, इन इन लोगों की जो है रिजर्वेशन है और कोच और सब डिवीजन ऑफिसर, Physical Instructor और कोच, इनकी जो है वैकेंसी निकली हुई है, सभी का रिजर्वेशन दे रखा है, एस सी एस टी का भी। अब बात करते हैं स्केल पे, स्केल पे तो यहाँ पर सब डिवीजन की बात करें तो यहाँ पर बाईस हज़ार से लेके सत्तानवे हज़ार तक का पेमेंट इनको मिलेगा। Physical Instructor की बात करें तो यहाँ पर चौदह हज़ार से साठ हज़ार मिलेगा। कोच को चौदह हज़ार से साठ हज़ार पाँच सौ दोनों की एक ही पे स्केल रखा हुआ है, टू पे स्केल। और इस सब Divisional Sports Officer के लिए पे तीन रख रखा है। तो बहुत अच्छी सैलरी है मेरे मानने के हिसाब से देखा जाए तो बहुत अच्छी सैलरी है। इसके बाद हमें चाहिए क्या होता, क्या क्या होता है सब Divisional Sports Officer के लिए एस डी सी ओ। इसके लिए हमें क्या चाहिए, degree in arts, science, commerce, reorganise university with degree, degree होनी चाहिए आपकी। डिप्लोमा इन Physical Education में अगर आपने कर रखा है तो डिप्लोमा होना चाहिए। इसके बाद Physical Education in India कहीं से भी आप करे हुए होने चाहिए, थ्री या four year B P Ed degree reorganise by the government, reorganise by the university institute Physical Education in India. और एज जो है अड़तीस साल तक इसमें रखी गई है, कोई और छूट नहीं दी गई है। इसके बाद Physical Instructor की बात करते हैं, पी, जो कि पी, पी आई, तो degree art, science, commerce, reorganise university degree, diploma in Physical Education. अगर आपने ग्रेजुएशन के बाद आपने अगर Physical Education बीपीएड कर रखी है तो आप जो है Physical Instructor का भी भर सकते हैं। अब बात करते हैं कोच में क्या मांगते हैं, कोच में क्या करते हैं, degree in art, science, commerce, reorganise university, one year diploma इसमें जरूर होता है स्पोर्ट्स कोचिंग में। नटराज सुभाष नेशनल इंस्टीट्यूट, देखिए इन्हीं का चाहिए है, नटराज सुभाष नेशनल इंस्टीट्यूट का ही एक साल का डिप्लोमा चाहिए। और post graduation diploma in sports coaching अगर आपने कर रखा है, reorganise by the ministry of youth affair sport government of India से। इसके अलावा और दूसरा आप क्या कर सकते हो, डिग्री इन आर्ट्स में आपकी डिग्री होनी चाहिए, साइंस में, commerce with diploma in method instruction course, basic advance आपका होना चाहिए, रीऑर्गेनाइज द इंस्टीट्यूट। इसमें भी आपको एज थर्टी एट रख रखी है, इलेक्शन पीरियड जो दे रखा है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखी है तो आपका बीपीएड होना जरूरी है स्पोर्ट्स में। अगर आपने बीपीएड नहीं कर रखी है तो आपका जो है डिप्लोमा होना जरूरी है। इसके बाद करते हैं यहाँ पर एज क्या चाहिए, तो एस डी सी ओ के लिए इक्कीस से अड़तीस साल चाहिए, एक एक दो हज़ार बाईस से काउंट होगी। पी आई के लिए कोच के लिए इक्कीस से चालीस साल है, एक एक दो हज़ार बाईस से काउंट होगी यहाँ पर। और by five year S C S T candidate, three year O B C candidate and two year ex service man को यहाँ पर दिया जाएगा। जो आपकी एज काउंट होगी वो दसवीं के आपके से होगी, या H C L admit card pass certificate issue by reorganise the centre या स्टेट काउंसलिंग डॉक्यूमेंट से एक्सेप्ट होगी, मेंशन इन डॉक्यूमेंट्स। तो ये चीज़ें आप जो है, जब भी मैं आपको वीडियो में समझाता हूँ तो एक पेन पेंसिल ज़रूर ले ले करो, और क्योंकि ये चीज़ें जो है नोट करने की चीज़ें हैं और काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन, फिजिकल एबिलिटी टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट होगा आपका, फिर sub divisional sport officer, physical instructor और कोच दोनों का होगा फिजिकल टेस्ट और आपका रिटन टेस्ट। इसके बाद गेम कौन कौन से हैं, football, volleyball, basketball, athletic, badminton, swimming, wushu, weight lifting, taekwondo, lawn tennis, table tennis, boxing, archery, gymnastic, hockey, rowing, canoeing, judo, kho kho, kabaddi, cycling, cricket, mountaineering, adventuring and fencing and handball. तो इनके जो है कोचिज का इसमें मांग रखा है। अप्लाई कैसे करना है? Candidate apply the all the copies academic certificate marksheet and other लिस्टमेंट्स, मतलब आपके जो भी सर्टिफिकेट है वो इसमें लगाने हैं। कैंडिडेट के जो है डोमोसाइल होना चाहिए इन्वॉल्व फॉलोइंग द डॉक्यूमेंट्स में। इसके बाद जो है दो पासपोर्ट साइज फोटो होने चाहिए, आईडी प्रूफ कोई एक, एक कोई भी, और आधार कार्ड या सर्टिफिकेट टेंथ क्लास का, graduation diploma certificate and marksheet, valid employment exchange registration certificate, income certificate issue by officer या कास्ट सर्टिफिकेट, डिस्चार्ज बुक जो कि एक्स सर्विसमैन है उनके लिए है ये। और the candidate employment should have no positive permission in written test in join service belong the selected director youth affair. तो ये जो वैकेंसी निकाली गई है ये बहुत अच्छा, क्योंकि ये वैकेंसी इसलिए निकाली है कि जिससे हमारे जो नई पीढ़ी है वो तैयार हो सके और हम उनको एक अच्छे से एक अच्छा प्लेटफॉर्म दे सकें, क्योंकि स्पोर्ट्स का हब है असम, तो इसलिए यहाँ पर जो है इतनी सारी वैकेंसी निकली है, बहुत बड़ी बात है। और मेरा आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जो बच्चे अभी तक अपना करियर नहीं बना पाए हैं किसी भी फील्ड में, तो वो बीपीएड करके अपना जो है करियर बना सकते हैं। अगर बीपीएड किसी को करनी है, उसकी पूरी जानकारी चाहिए, तो आप मेरे को टेलीग्राम पर फॉलो कीजिए और वहाँ से मेरे से बात कीजिए। मैं आपको पूरा प्रोसेस आपको बता दूंगा कि बीपीएड आपको कहाँ से करनी है और कैसे करनी है, क्या उसका प्रोसेस रहता है, किस तरह से हम कर सकते हैं। तो पूरी डिटेल में जो है टेलीग्राम पर है। और ये जो लास्ट डेट रहेगी इसकी 11 अप्रैल 2022 रहेगी। दोस्तों ये वीडियो के नीचे लिंक है, वहां पर आप जाकर जो है फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।